लेकिन देखो, मैंने 5 साल पहले स्टार्ट किया, मुझे नहीं पता था कि आगे जाकर मैं 5 साल इस बिजनस में रहूँ, Amazon FBA business है कि ऐसा business है, आप कहीं से भी, वर्ल्ड में कहीं भी रहकर किसी भी country में sell कर सकते हैं, और यह मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास ऐसे लोग है जो दूसरे country में रहते हैं, not in Japan, and they are still selling on Amazon Japan, अगर आपको एक physical business create करना है, तो जो capital लगता है, जो मेहनत लगती है, और जो resources लगते हैं, वो बहुत अलग होंगे Amazon FBA के रिलेटेट, लेकिन आप कहीं से business कर सकते हैं, यानि कि कहने का मतलब यह है कि Amazon FBA, आप वर्ल्ड में कहीं भी रहों, तभी भी business कर सकते हैं, क्योंकि यह online है, और online होने के कारण आप वह सारी लोगों के पास जा सकते हैं, आपका business लेकर, आपका product लेकर, आप इंडिया में हो और यूस में sell करना है, यू can do that too, अगर आप इंडिया में है और अगर आप जपान में sell करना है, you can do that too, not only in Japan, but you can sell in any other countries, जहां जहां Amazon है, क्योंकि Amazon यह facility थी है, कि आप कहीं भी रहो, वहीं से आप apply कर सकते हैं, sell कर सकते हैं, लेकिन आपको पता हुगा तो, right, तो इसलिए मैं चाहता हूँ, आप जिस country में sell करना चाहते हैं, उसकी वीडियोज डेफिनेटली होगी, जैसे कि मैं Amazon Japan के बारे में वीडियोज बनाता हूँ, basically, rules अलग होंगे, अलग-अलग country के rules अलग होते हैं, लेकिन जब Amazon पे आप sell करते हैं, तो funda exactly same होता है, आप जिस country में आप मुझे देख रहे हैं याभी, और उस country से अगर आपको Amazon Japan में sell करना है, तो देरी किसी बात की, guys, there are a lot of videos on my YouTube, watch that videos, get that free course, because free course is available, अगर वो भी समझ में आया, आप मेरे one-on-one mentorship में भी आ सकते हैं, अगर आपको पूछेगे मुझे कि what is the best time to start Amazon business, मैं बोलोगे याँ 5-10 साल पहले, अगर आपने start किया तो बहुत बढ़ी होगा, लेकिन second best time आज है guys, अभी 2022 आने वाला है, अगर आपको financial freedom चाहिए, मैं चाहता हूँ कि आप 2022 में definitely, चाहिए इंडिया में रहकर पी, इंडिया से start करो, या US से start करो, या Japan से start करो, या Dubai से start करो, मेरे पास है रहे से लोग, तो किसी भी country start करो, लेकिन मेरा यह मानना है कि yes start करो, मैंने जब यूट्यूब channel start किया, उसके बाद बहुत सारे लोगों के मुझे अच्छे-चे message आते हैं, और उन लोगों को इस information के help हो रहे है, और कुछ लोगों का motivation मिल रहा है कि अगर यह बंदा कर सकते हैं, तो हम भी कर सकते हैं, और मुझे यही बताना है इसके अंदर, अगर आपके पास excuses है, कि मैं नहीं कर सकता है, तो guys, you are right, because आपने decide किया है, because you are the architecture of your life, अगर आप decide करते हैं, कि you cannot do that, then you cannot do that, so, आपके mind को ऐसे बताना चाहिए, कि yes, if this guy can do that, then I can do that too, right, what is the difference between you and me, just differences, I just started it before you, क्या फरक है, मैंने सिर्व आप से पहले start किया है, और मेरे से पहले भी start किया है, और मेरे से पहले भी start किये हुए, बहुत सारे लोगे जो millions of dollars business करते हैं, आपको आप से compare करना चाहिए, ना बलकि मेर से, या बाकी लोगों से, तो compare with yourself, be better every day, learn something new every single day, and start your own business, guys, that's it for this video, and I will see you in the next video.